तो कहानी शुरू होती है एक लड़के को दिखाते हुए, जिसका नाम एड्रियन था, वो बहुत परेशान, जमीन पर बेड से टेक लगा कर बैठा हुआ था, दरसल उसको उसके दोस्त, जिससे वो बहुत प्यार करता था, उसे छोड़ कर चली जाती है, साथ ही उसने एक वी एक बार में चला जाता है, जहां पर वो खूब शरा पीता है, उसने इतनी ज्यादा शरा पी ली थी, कि अब वो अपने होश में भी नहीं रहता, उससे चला भी नहीं जा रहा था, तब ही उसे संभालने बार में काम करने वाली लड़की आती है, जिसका नाम फेबियाना हो जोचती है कि देखो रात को मैंने इसकी मदद की, इसने मुझे थैंक्यू शुक्रिया तक नहीं कहा, मगर जल्दी शाम में एड्रियन को अपनी गलती के बारे में पता चल गया था, कि उसे फेबियाना का शुक्रिया अदा करना चाहिए था, उसने कल रात उसकी मदद की थ जब शाम को वो बार में फेबियाना से मिलने जाता है, तो जल्दी ही इनकी दोस्ती हो जाती है, क्योंकि वो अकेला भी था और उसे एक दोस्त की भी जरूरत थी, उनकी दोस्ती इतनी अच्छी हो गई थी, कि फेबियाना जल्द ही एड्रियन के घर में शिफ्ट हो जाती ह उन दोनों का एक अलग ही रिष्टा शुरू हो गया था, दोनों एक दूसरे को पसंद करने लगे थे, एक सुबह जो फेबियाना बातरूम में खड़ी ब्रश कर रही थी, तो उसे वाश बेसन से किसी की आवाज आती है, जब वो कान लगा कर सुनने की कोशिश करती है, तो उ एड्रियन की पहली दोस्त के बारे में पता लगाना चाहते थे, जो दो दिन से गायब है, उन ओफिसर्स को एड्रियन पर शक था, कि कहीं इसने उसे मार कर घर में छुपाना दिया हो, मगर एड्रियन उन्हें अब उसका वीडियो मैसेज दिखाता है, जो इसकी दोस्त ने कि एड्रियन उसे बहुत पसंद भी करता था, तुम इस आदमी से जरा बच कर रहो, मुझे कुछ ठीक नहीं लग रहा, फैबियाना भी ये सब बातें सुनकर सोचने लगी थी, मगर एक तरफ उसके दिल में लालच होती है, वो एड्रियन की तरह ही अमीर, हैंडसम, हूपस इससे उसका जिस्म भी जल जाता है, जब वो एक रात बाट टब में बैठी थी तो अचानक से पानी वाइबरेट हिलने लगता है, इससे अब वो और भी ज्यादा डर गई थी, उसे लगने लगा था कि एड्रियन के घर में किसी भूत आत्मा का साया है, जब इस बारे में वो एड्रियन को बताती है, तो उसे इसकी बातों पर यकीन नहीं आता, वो कहता है कि ऐसा कुछ नहीं है मेरे घर में, अब इसी तरह एक दिन फैबियाना को घर से एक चैन में चाबी मिलती है, जिसको उसने गले में पहन लिया था, वो उसे एक लॉकेट के तोर पर पहना ह बहुत अच्छा लग रहा था, तभी अचानक से घर की लाइट बंद हो जाती है, फैबियाना नीचे से किसी की आहट को महसूस कर रही थी, तभी कोई उस पर हमला कर देता है, थोड़ी देर बाद एड्रियन भी आ गया था, वो फैबियाना को उठा कर बिठाता है और पान की है, इसी लिए तुम्हें आकर उसे चेक करना होगा, अब जब ये दोनों देखने जाते हैं, तो एड्रियन उस लाश को देख कर कहता है, नहीं, ये मेरी दोस्त की लाश नहीं है, जिस बात पर फैबियाना थोड़ा घबरा गई थी, और नाराज हो जाती है, एड्रियन भी उसके दिल की बात को समझ रहा था, कहता है, देखो तुम्हें परेशान होने की जरूरत नहीं है, अगर ऐसा हुआ भी, मेरी दोस्त जिन्दा हुई भी या वापस आ गई, मैं अपनी जिन्दगी में पीछे नहीं जाऊंगा, अब मैं पलट कर नहीं देख सकता, तुम ह हमेशा मेरी जिन्दगी में रहोगी, यह सुनकर फेबियाना खुश हो गई थी, यह दो एक मिरर शीशे के सामने खड़े होते हैं, बाहर से तो वो शीशा था, मगर अंदर एक लड़की थी, जिसकी बहुत बुरी हालत थी, वो इन दोनों को देख रही थी, जो कोई और नह नजर आता था, मगर अंदर से वो एक कमरा था, जहां पर खड़ी एड्रियन की दोस्त उसे देख रही थी, मगर बाहर से कोई नहीं देख सकता था, अंदर से तो घर की हर चीज नजर आएगी, मगर बाहर खड़ा इनसान अंदर नहीं देख सकता, एड्रियन की दोस्त की हा इसलिए वह बेलन के साथ इस घर में शिफ्ट हुआ, वो दोनों हसी खुशी अपनी जिंदगी गुजार रही थी। इसमें परेशान होने की क्या जरूरत है, तुम अपने प्यार को टेस्ट कर सकती हो, चलो मैं तुम्हें एक चीज दिखाती हूँ, वो बेलन को घर की सबसे बड़े कमरे और अलमारी के साइड पर चाबी लगा कर एक दरवाजा खोलती है, जिसके पीछे एक खुफिया कमरा थ चाहती हो, तो तुम उससे अपना रिष्टा खत्म करके इस कमरे में दो या तीन दिन तक रह सकती हो, इससे तुम्हें पता भी चल जाएगा कि वो तुमसे प्यार भी करता है या नहीं, उसे तुम्हारी कितनी परवाह है, तो ये आईडिया बहुत अच्छा लगता है, वो जल्दी से फोन करके एडियन को बताना चाहती थी, मगर फोन में सिगनल्स भी नहीं थे अंदर से, तो बेलन खड़ी सब देख पा रही थी, वो एडियन को बहुत आवाजें भी देती है, मगर ना तो उसकी आवाज बाहर जाती है, और ना ही वो उसे देख पा रहा था, ब देख कर तो बेलन और ज्यादा दुखी होती है, वो सोचती है कि एडियन तो मुझसे बहुत प्यार करता था, तो मुझे ऐसे धोखा कैसे दे सकता है, मुझे तो लगा था कि मेरे गायब होने के बाद उसे मेरी बहुत परवाह होगी, कि मगर ऐसा कुछ भी नहीं हुआ, त इसे फिर से वाश बेशन के सुराख से आवाजें आ रही थी, और यहाँ पर अब हमें पता चलता है कि वो आवाजें किसी और की नहीं, बलकि बेलन की थी, जो अकसर ऐसे ही बोलकर फैबियाना को परेशान किया करती थी, क्योंकि एडियन की जिंदगी में उसकी जगह एडियन को उसकी किसी बात पर यकीन नहीं आता, एक दिन फैबियाना जब घर पर अकेली थी, तो वो वाश बेसन में पानी भर कर कहती है कि बताओ मुझे, तुम कौन हो, तुम क्या कोई आत्मा हो, दूसरा सवाल वो करती है, या फिर कोई इनसान तभी पानी वाइबरेट होने लगता है, हम देखते हैं कि उसी खुफिया कमरे में बेलन पानी के पाइप पर जोर-जोर से किसी चीज़ को मार रही थी, जिससे पानी वाइबरेट होने लगता है, फैबियाना को इस बात का अंदाजा हो गया था, कि इस घर में कोई इनसान है, जो मुसीबत में फंस हुई है और उसे मदद की जरूरत है, इसके बाद जब वो कमरे में अलमारी चेक करती है, तो उसे एक लॉक मिल जाता है, जो एक चाबी से खुल सकता था, उसी चाबी से जो इसने गले में लॉकेट समझ कर पहनी थी, जब ये उस चाबी को लॉक में लगाने ही लगी रुक और कुछ बदला बदला भी था, फैबियाना को उसे देखकर, यह लगता है कि वो अपनी दोस्त की वजह से परेशान है, अगली सुबह फैबियाना का पुलिस ओफिसर दोस्त घर पर आता है, जिसने पहले भी एड्रियन के बारे में बताया था कि वो अच्छा इंसान नही है, वो फैबियाना को लाकर एड्रियन की लड़की के साथ तस्वीरें दिखाता है, जिसे देखकर फैबियाना भी अब समझ गई थी कि एड्रियन अच्छा लड़का नहीं है, वो अब दोबारा से वाश बेसन के पास जाकर उसमें पानी भरकर फिर से सवाल करती है कि तु अब भी लगाकर जब दर्वाजे को खोलती है तो अंदर की बहुत बुरी हालत थी, थोड़ा सा आगे जाने पर इसे बेलन बेहोश मिलती है, जब ये उसके पास जाकर उसे जगाने की कोशिश करती है, तो बेलन जाकर फैबियाना के सिर में कुछ दे मारती है, वो वहीं प चाबी को भी शीशे के सामने बेट पर रख दिया था, अब जब एड्रियन घर आता है, तो उसका डॉग उसे वो चाबी देता है, और शीशे पर चिपकी हुई तस्वीर को भी देखता है, फैबियाना अब उस शीशे के पीछे कैद थी, जहां पर पहले बेलन थी, फैबि इसी सस्पेंस को दिखाते हुए हमारी फिल्म की ये कहानी यहीं पर खत्म हो जाती,